नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar police के लिए प्रैक्टिस सेट आपका डेली बेसिस पे करवाया जा रहा है और ये आपका दोस्तों Gyan Bindu जीएस एकेडमी यानी जो रोशन सर हैं उन्हीं के द्वारा क्या है कि एक क्या बोलते हैं कि क्वेश्चन बैंक निकाला गया है, आप सभी को पता ही होगा। अगर आप सभी लोग चाहें तो मार्केट से ये किताब जो है खरीद करके अपना बेहतर वे में तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें डिस्कशन बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है। अगर देखिए इस बुक की बात करते हैं तो 2012 से लेकर के 2023 तक ये आपको पूरा दोस्तों जितना भी Bihar police का हमारा एग्जाम हुआ है सब इसमें आपका दिया हुआ है, और जो कि आपके आखिरी समय जो है आपके पास ये किताब जो है दोस्तों होना चाहिए अगर आपको एग्जाम में बेहतर परफॉर्मेंस करना है तो। ठीक है, देखिए हमने इसका दोस्तों सेट नंबर टू अपलोड किया था, लेकिन आप सभी लोगों ने उतना सपोर्ट नहीं किया है और सेट नंबर वन आपने अच्छा देखा लेकिन सेट नंबर टू उतना अच्छा नहीं देखा है। इसी की वजह से देखिए क्या होता है कि थोड़ा सा डीमोटिवेट आदमी हो जाता है कोई भी, क्योंकि देखिए वीडियो बनाने में मेहनत लगता है, आपको भी पता है। तो देखिए आज हम देखेंगे इसका सेट नंबर थ्री देखेंगे, जो कि हमारा उन्नीस दस दो हज़ार चौदह को हुआ था, सेकंड पाली में हुआ था, जो कि हमने इसके पहले वाला जो वीडियो था पिछला वाला वो आपका फर्स्ट पाली का था। तो आज का जो वीडियो होने वाला है सिर्फ हम आज क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं, डिस्कशन नहीं देख पाएंगे। ठीक है, तो सौ क्वेश्चन आपको देखना चाहिए क्योंकि जो पूछा हुआ है इससे आपको बहुत ज़्यादा आंकड़ा मिलेगा कि हाँ कैसे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आया है और आगे कैसे आ सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए रहा हमारा सेकेंड पाली का क्वेश्चन नंबर वन। पहला हमारा प्रश्न है कि जाति यानी सभी जातिवाचक संख्या का समूह कौन सा है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लड़का हो जाएगा, नगर हो जाएगा, कार हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है पहले का बी सही आंसर हो जाएगा। अगर हम संज्ञा की बात करते हैं, किसी किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे लड़का, लड़की, घर, टेबल, घोड़ा। संज्ञा पांच प्रकार के होते हैं जो कि आपको याद रखना जरूरी है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक और द्रव्यवाचक यहाँ पे होता है। प व्यंजन का उच्चारण स्थल पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा ओष्ठ से होता है दोस्तों, ओष्ठ से होता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इनमें से संज्ञा शब्द हमारा कौन सा है? देखिए इनमें से जो हमारा संज्ञा शब्द है इसमें अगर आपका ऑप्शन देख लिया जाए तो हमारा ए हो जाएगा, माधुर्य हो जाएगा, माधुर्य, option number A right answer हो जाएगा। संस्कृत व्याकरण का पिता किसे कहा जाता है? देखिए संस्कृत व्याकरण का जो पिता है दोस्तों ये पाणिनि को कहते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा जो है चौथे का बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव बोला है कि ईर्ष्या का सही वर्ण विच्छेद को आपका बताना है, तो ये आपका हो जाएगा option number D, E plus र प्लस स प्लस य प्लस आ, option number D right answer हो जाएगा।
कपीस और सचिंद्र शब्दों के सही संधि विच्छेद कौन से हैं? तो ये आपका हो जाएगा कपि प्लस ईस और सची प्लस इंद्र। ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों सी राइट हो जाएगा। आगे है कि उपसर्गों के बारे में सत्य हमारा कौन सा नहीं है, तो कौन सा हमारा नहीं है? तो शब्द के अंत में जुड़े, क्योंकि देखिए उपसर्ग आपको पता है कि शब्द के आगे होता है, जो प्रत्यय होता है दोस्तों वो हमारा शब्द के अंत में होता है, तो ये हमारा जो है बी गलत हो जाएगा। पूर्वकालीन, पूर्वकालिक क्रिया का उदाहरण है, पूर्वकालिक क्रिया का उदाहरण है, तो ये आपका हो जाएगा पिताजी चाय पीकर दफ्तर चले गए। ऑप्शन नंबर हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इंग्लिश का क्वेश्चन आ गया है। आप सभी लोगों से हम बोलेंगे कि जब इंग्लिश का क्वेश्चन आए तो आप खुद से बनाया कीजिए। देखिए हिंदी सभी लोग बना लेंगे, लेकिन इंग्लिश क्या है कि बहुत लोग क्या है कि बनाते हैं, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चन जो है नहीं बना पाएंगे, तो आप खुद से पढ़ेंगे तो आपको बेहतर वे में जो है आप इसको बना पाएंगे। देखिए नाइन्थ का आंसर आप सभी को हम बता दें तो इसका आंसर क्या होगा। देखिए इसका आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पे बी हो जाएगा, विल कीप हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। यहाँ पे देखिए जो खाली जगह है भर के बताना है, दे डिड डैश ड्यूटी, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा देयर. ग्यारह का उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हेड हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि बोला है कि pick out the correct sentence, ठीक है, तो इसका आंसर हमारा सी हो जाएगा, my book is here where is yours. Option number हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। अब इसमें भी देखिए आपको यहाँ पे option the complete the sentence बताना है, the sun dash in the east, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा राइजेज, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे एक the phrase come across means, तो ये आपका हो जाएगा टू मीट और फाइंड बाई, क्या लिखा गया है, चेंज लिखा है, चेंज है, ठीक है। आगे है कि select the correct spelling from M, ये लिखा गया है एमोंगस्ट द गिवन अल्टरनेटिव्स, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। आगे हमारा है कि वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किसने जो है प्रतिपादित किया है। तो मैंने सिर्फ आपको आंसर बताना है इस वीडियो में, क्योंकि आप वीडियो देख नहीं रहे हैं। बस ये है कि मैं आपको जितना भी आपका सेट दिया गया है आपको प्रोवाइड कराऊंगा वीडियो के माध्यम से, ताकि आप क्या है कि देख लेंगे जितना क्वेश्चन हमारा दिया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा option number B Manu, Manu इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मिट्टी जो रेगुर रेगुर मृदा के नाम से भी जानी जाती है वो आपका कौन सा है? तो ये आपकी हो जाएगा दोस्तों काली मिट्टी, इसको कपासी मिट्टी भी कहा जाता है काली मिट्टी को। और यहाँ पे देखिए रेगुर मृदा भी इसको हम कहते हैं, तो ये भी पॉइंट आप अच्छे से याद रखेंगे।
आगे है कि जलराशि जो भारत और श्रीलंका को पृथक करती है वो कहलाती है क्या? तो दोस्तों वो आपका पाक जल पाक जल संधि कहलाती है, पाक जल संधि। ऑप्शन नंबर जो है अठारह का ए सही आंसर हो जाएगा। और दोस्तों क्या है कि देखिए एग्जाम आपका नज़दीक है तो आपको ग्रुप बनाया गया है Bihar police का, उसमें क्या है कि डेली सुबह और शाम में प्रैक्टिस सेट दिया जा रहा है। अगर आपको उसमें ज्वाइन होना है तो आप उसमें ज्वाइन हो सकते हैं, बहुत लोग ज्वाइन हो रहे हैं और अपना डेली दो दिन सेट लगा रहे हैं, यानी डेली दो सेट लगा रहे हैं। जितना भी पास आपके पास समय है उतना में आप अगर चाहेंगे तो कुछ रिवीजन कर ही लेंगे, कुछ आपका स्कोर बढ़ ही जाएगा। तो ये रहा व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस, आप इस पर जो है Bihar police लिख करके मैसेज कर दीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगा। भारत में प्रथम आम चुनाव हुए थे, तो ये आपका वर्ष उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। भारत में प्रथम आम चुनाव, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। आगे प्रश्न है, गलत कथन को चिन्हित करके बताना है। विधान सभा के सदस्य की सदस्यता भंग की जा सकती है यदि यदि देखें तो उसकी आयु जो है तीस वर्ष की हो तो। आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पे डी सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए लिखा गया है कि विधानसभा सदस्य हेतु अर्हताएं जो है आपका अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर में है, वह भारत का नागरिक हो और 25 वर्ष की आयु जो है पूरी कर चुका हो, न्याय न्यायालय द्वारा पागल या दिवालिया घोषित न हो, किसी लाभ के पद पर वो धारण न किया हो। ठीक है, अगला है कि होम रूल लीग आंदोलन जो है, होम रूल लीग आंदोलन किसने जो है प्रारंभ किया है? तो दोस्तों ये जो आपका प्रारंभ किया गया है एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक के द्वारा ये आपका प्रारंभ किया गया है। ऑप्शन नंबर जो है हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? सभी को याद होना चाहिए और सभी को याद भी होगा कि मृतकों का टीला इसको कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। और यह आपका मोहनजोदड़ो जो है तो आपका सिंध प्रांत पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है और इसकी जो खोज है उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में राखल दास बनर्जी के द्वारा दोस्तों ये आपका किया गया था, तो ये भी आप याद रख लीजिएगा। अगला है कि वह अवस्था वह अवस्था जब सचमुच में युद्ध हुआ नहीं होता परंतु युद्ध का माहौल हमेशा बना रहता है, उसे कहते हैं क्या? तो दोस्तों उसे हम शीत युद्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? शीत युद्ध। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। पिछले शताब्दी के मध्य से लेकर उत्तरार्ध में अमेरिका और रूस यानी पूर्व सोवियत संघ के बीच उत्पन्न स्थिति को भी शीत युद्ध के नाम से जो है यहाँ पे जाना जाता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्य राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या होती है या फिर संख्या है, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बारह यहाँ पे होता है, जो कि आपको पता होना चाहिए। और इसमें से देखिए आपका लिखा गया है वैसे व्यक्ति जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या अनुभव हो, वैसे बारह व्यक्तियों का मनोनयन राज्यसभा सदस्य के रूप में राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इस प्रक्रिया को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इस प्रक्रिया को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है।
नेक्स्ट है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन था? अगर हम प्रथम राज्य की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राजस्थान हो जाएगा। बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। थोड़ा सा इसको हम जान लेते हैं। देखिए, राजस्थान देश का पहला राज्य था जहां पंचायती राज की स्थापना हुई। इस योजना का उद्घाटन 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिलों में तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जो है किया गया था। इसे लागू करने वाला जो दूसरा राज्य था वो आपका आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ उनसठ में किया। तो ये भी आपको पॉइंट अच्छे से याद रखना चाहिए। अगला है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश जो है झूम कृषि के लिए प्रसिद्ध है? झूम कृषि, तो इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। ये रहा आपका आंसर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए, झूम भारत में पूर्वोत्तर जिसमें से आपका असम, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश झूम या फिर झूमिंग कृषि के लिए जो है बहुत बेहतर तरीके से यहाँ पर प्रसिद्ध है। ठीक है, आइए याद रखेंगे आप सभी लोग। नेक्स्ट है कि शहर जो भारत की सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है वो आपका कौन सा शहर है? सिलिकॉन वैली, तो ये तो सभी लोग जानते ही होंगे। बंगलुरु को दोस्तों हम सिलिकॉन वैली के नाम से जानते हैं। देखिए, बंगलुरु को अंतरिक्ष का शहर भी कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक नगर भी कहते हैं और भारत का उद्यान यानी आदि नामों से जो है बेंगलुरु को जाना जाता है। यानी दो चार नाम है जो कि आपको सभी नाम को जाना चाहिए। नेक्स्ट है कि सिक्किम भारत एवं चीन किसके मध्य से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं? तो इसका आंसर हमारा दोस्तों हो जाएगा उनतीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए, सिक्किम भारत एवं चीन नाथुला दर्रा के माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ऑप्शन नंबर हमारा ए हो जाएगा। पहाड़ों एवं पर्वतों के मध्य आवागमन के लिए पाए जाने वाले प्राकृतिक मार्ग जो है यहाँ पे दर, दर्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? दर्रा। नेक्स्ट है कि स्थानीय निकाय अपने अपने लिए राजस्व इकट्ठा करती है। स्थानीय निकाय, तो ये आपका हो जाएगा गृहकर। दोस्तों गृहकर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीस का। अरावली पहाड़ियाँ भारत के किस राज्य में स्थित है? अगर हम अरावली पहाड़ियों की बात करते हैं तो ये आपको राजस्थान में देखने को मिलता है। कहाँ पे? राजस्थान में। अरावली श्रेणी का विकास प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। यह भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। अगला कि चिपको आंदोलन का जो आरंभ हुआ था वो कहाँ से हुआ था? देखिए, चिपको आंदोलन आप अच्छे से याद रखेंगे, उत्तराखंड में हुआ था दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। चिपको आंदोलन पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए किया गया था, एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। इसके अंतर्गत जो है 26 मार्च 1974 को उत्तराखंड के वनों में शांत एवं अहिंसक विरोध जो है प्रदर्शन किया गया था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चिपको आंदोलन। अगला प्रश्न है कि बैंक नोट प्रेस कहाँ पर स्थित है? बैंक नोट प्रेस जो है ये आपको देवास में देखने को मिलता है। कहाँ पे? देवास में। Option number B.
गुरु गोविंद सिंह की रचनाओं का संपादन किस पुस्तक में किया गया है? तो दोस्तों ये आपको हो जाएगा दसम ग्रंथ, दसम ग्रंथ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। स्वतंत्रता का घोषणा पत्र किसने तैयार किया था? तो ये तैयार किया गया था थॉमस जेफरसन के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। चौदहवीं शताब्दी में मोरक्को के किस यात्री व इतिहासकार को न्याय व्यवस्था के रूप में दिल्ली दरबार में मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा जो है स्वागत हुआ? तो इसका आंसर याद रखेंगे इब्न बतूता जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। प्रथम मनुष्य सहित उपग्रह था आपका कौन सा? तो इसका ऑप्शन देखिए यहाँ पे आपका डी होना चाहिए। डी का मतलब है कि वोस्टॉक वन। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय हिमालय क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारतीय हिमालय क्षेत्र जो क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी है यह आपका कंचनजंगा हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा जो है ए सही आंसर हो जाएगा। सरकार की ओर से भारत में महिलाओं के हित संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से किसका गठन जो है किया गया है? किसका गठन किया गया है? तो राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। इनमें से कौन सी फसल तेल की बीज उत्पन्न नहीं करती है? तो तेल की बीज उत्पन्न यहाँ पे नहीं करती है तो पीजन पीन दोस्तों नहीं करती है, बाकी तिल करती है, अलसी करती है और सूर्य सूर्यमुखी जो है ये सब करती है। नेक्स्ट के श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर कौन से राज्य में स्थित है? तो कौन से राज्य में स्थित है? तो ये आपको केरल में देखने को मिलता है। कहाँ पे? केरला में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। लोकतांत्रिक सरकार के तीन अंग कौन कौन से हैं? देखिए लोकतांत्रिक सरकार के अंक, अंग की बात करते हैं तो कार्यपालिका हो जाएगा, विधाय विधायिका हो जाएगा और न्यायपालिका हो जाएगा। ऑप्शन जो है हमारा 42 का ए सही उत्तर हो जाएगा। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि जो है किस आंदोलन में दिया गया था? वल्लभ भाई पटेल को तो आप सभी को याद ही होगा, बारदोली जब आंदोलन हुआ था उसी के टाइम में क्या है कि उनको एक सरदार की जो है उनको उपाधि दे दिया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा, जो कि महिलाओं ने उनको जो है सरदार की उपाधि उनको दिया था। फुटबॉल वर्ल्ड कप 2014 में कौन सा देश जो है तीसरे स्थान पर था या फिर तीसरे स्थान पर रहा? तो ये आपको हो जाएगा नीदरलैंड, नीदरलैंड हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। पंचायत यानी पंचायतों, नगर निगमों और नगरपालिकाओं के चुनाव हेतु संबंधित क्षेत्र को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता, विभाजित जो है किया जाता है, वो कहलाते हैं क्या? तो अगर हम देखें तो वार्ड कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वार्ड। Option number B. अगला प्रश्न है कि आईसीएस की परीक्षा पास करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा Satyendra Nath Tagore. Option number C सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से व्यस्ततम समुद्री व्यापारी मार्ग हमारा कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा उत्तरी अटलांटिक व्यापारिक मार्ग। ऑप्शन नंबर जो है हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। भारत में सरकार का रूप है, देखिए भारत में अगर सरकार के रूप की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, संसदीय जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, संसदीय। आप सब लोग नोट कीजिएगा। आगे है कि 1941 ईस्वी में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किन घटनाओं के कारण जर्मनी और उसके साथी राष्ट्रों राष्ट्रों की जो है पे हार हुई थी? तो ये आपका दो और चार हो जाएगा, जर्मनी का रूस पर आक्रमण और चौथा हमारा कि जापान का पर्ल हार्बर पर आक्रमण। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। महापौर निम्नलिखित में से किसका प्रमुख होता है? अगर हम महापौर की बात करते हैं तो ये आपका नगर निगम हो जाएगा दोस्तों, नगर निगम। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नदी जो दक्षिण गंगा कहलाती है वो आपका है कौन सा? तो ये आपका हो जाएगा गोदावरी। गोदावरी नदी को दोस्तों हम दक्षिण गंगा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। लोकमान्य तिलक के विषय में, लोकमान्य तिलक के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं, यानी कौन हमारा गलत है? तो दोस्तों वह नरमपंथी कांग्रेसी नेता थे, यह हमारा गलत हो जाएगा। बाकी उन्होंने मराठी पत्र केसरी प्रकाशित किया, सही है। उन्होंने गणपति एवं शिवाजी नामक त्यौहार को शुरुआत किया है, सही है। उन्हें अठारह सौ संतानवे में वैमनस्य एवं घृणा फैलाने के आरोप में के लिए यहाँ पे क्या है उनको कैद भी किया गया था। ये सब हमारा जो है कथन सही दिया गया है। भारत में मैंगनीज का सर्वाधिक प्रतिशत उत्पादन करने वाला राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों ये आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? Madhya Pradesh, option number C. लोकतंत्र जनता का जनता द्वारा तथा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? ये जो कथन है दोस्तों अब्राहम लिंकन का है। किसका है? अब्राहम लिंकन का। ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। भारत का संविधान, अगर हम भारत का संविधान की बात करते हैं तो देखिए इसको आप समझिएगा, लिखित है और इसमें हमारा दोस्तों संघीय, यानी आंसर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा, लिखित और संघीय है। हिमखंडों के पिघलने का मुख्य कारण क्या है? जब हिम हिमखंड जो पिघलता है तो उसका मुख्य कारण होता है भूमंडलीय ताप वृद्धि। क्या होता है दोस्तों? भूमंडलीय ताप वृद्धि होता है। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? इनमें से हमारा कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो यूरेनियम दोस्तों हमारा नहीं है यूरेनियम। बाकी कोयला है, प्राकृतिक गैस है और पेट्रोलियम। कोयला, प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम ये सब आपका जो है क्या है, जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत आता है। भारत में सती प्रथा के विरोध में आंदोलन का नेतृत्व जो है किसने किया है? जो आंदोलन का नेतृत्व है दोस्तों यह आपका राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे 58 का जो है बी सही हो जाएगा। इनमें से कौन सा देश जो है त्रिदेशीय संधि का सदस्य नहीं था? त्रिदेशीय संधि का सदस्य नहीं था तो दोस्तों इटली हमारा यहाँ पे नहीं था, बाकी रूस था, फ्रांस था और इंग्लैंड भी इसमें था। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए लिखा गया कि अठारह सौ बयासी में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली ने एक त्रिगुट जो है बना लिया था। ठीक है, आगे प्रश्न है कि जापान, जर्मनी और इटली ने मिलकर एक गुट का निर्माण किया जिसका नाम क्या है? तो नाम पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा धुरी शक्ति। दोस्तों धुरी शक्ति जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी साठ का जो है हमारा ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से सत्य कथन हमारा कौन सा है? इसमें हमारा जो है सही कथन कौन सा है उसी को बताना है। देखिए सत्य कथन पूछ रहा है ना, तो एच टू एस सहसंयोजी यौगिक है, यही हमारा दोस्तों इसमें सही कथन हो जाएगा। एक तत्व ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करता है, यह यौगिक जो है जल में विलय है। संभावित तत्व पूछ रहा है, संभावित तत्व, तो ये आपको हो जाएगा कैल्शियम। दोस्तों कैल्शियम जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से नोट कीजिएगा। आगे प्रश्न है कि साठ डिग्री के कोण पर अनंत दो समतल दर्पणों के बीच जब एक वस्तु को रखा जाता है तब बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या पूछ रहा है, तो ये आपका हो जाएगा पाँच। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक दोस्तों, इनमें से कौन सा एक जो है पायरिमिडीन क्षार नहीं है? पायरिडीन दोस्तों यहाँ पे पायरिमिडीन क्षार नहीं है, तो गुआनिन इसमें दोस्तों क्षार नहीं है, बाकी यूरेसिल है, साइटोसिन है और थाइमिन, ये सब आपका यहाँ पे जो है इससे संबंधित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन विखंडन योग्य प्राकृतिक तत्व है? विखंडन योग्य प्राकृतिक तत्व है तो ये आपका हो जाएगा यूरेनियम 235, यूरेनियम 235 हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। किस कारण से आकाश का रंग जो है नीला दिखाई देता है? यहाँ पूछ रहा है कि कौन से कारण से जो हमारा आकाश नीला दिखाई देता है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दोस्तों हमारा जो है आकाश नीला दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? इनमें से कौन सा एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? तो ये आपका हो जाएगा पवन यानी वायु। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से संसाधन का कौन सा तरीका दुग्ध उत्पादकों के प्रशिक्षण में प्रयोग किया जाता है? प्रशिक्षण में प्रयोग जो है किया जाता है तो पाश्चुरीकरण हो जाएगा दोस्तों, पाश्चुरीकरण। ऑप्शन नंबर हमारा जो है सी सही हो जाएगा। चींटी या मधुमक्खी के काटने पर उसके डंक में निम्न में से या फिर निम्न द्रव्य पाया जाता है, यानी कौन सा एसिड या फिर अम्ल देखने को मिलता है, तो फार्मिक अम्ल हो जाएगा दोस्तों, फार्मिक अम्ल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे है कि four N H three plus five O two और four N O plus H six H two O, इस अभिक्रिया में कौन सा पदार्थ जो है अवकारक है? तो N H three, N H three हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
बोला कि किस माध्यम में ध्वनि का वेग जो है अधिकतम होता है? तो ध्वनि का वेग आप सभी को याद ही होगा, ठोस में सबसे अधिक ध्वनि का वेग होता है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 71 का बी हो जाएगा। मानव हृदय में शुद्ध रक्त पाया जाता है। मानव हृदय में शुद्ध रक्त देखने को मिलता है तो महाधमनी एवं बाएं नीले में, महाधमनी एवं बाएं नीले में जो है आपका यहाँ पे शुद्ध रक्त देखने को मिलता है। निम्नलिखित में से कौन प्लास्टिक बहुलक नहीं है? इनमें से पूछ रहा है कि कौन सा हमारा जो है प्लास्टिक बहुलक नहीं है, तो टेफ्लिन दोस्तों हमारा नहीं है, बाकी पॉलीथीन है, उसके बाद पॉलिस्ट पॉलिस्टाइरीन है और बैकेलाइट, ये सब देखिए हमारा एक तरीके से प्लास्टिक बहुलक के अंतर्गत आता है। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु द्वारा उत्पन्न एक सामान्य रोग है? उत्पन्न दोस्तों एक सामान्य रोग है, बताइए। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हैजा। हैजा जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि बोला कि एक अवतल दर्पण के अक्ष पर एक वस्तु दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखी है, दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब एवं इसके ध्रुव के बीच की दूरी पूछ रहा है। तो अगर हम दूरी की बात करते हैं तो टू एफ के बराबर होता है, टू एफ के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों यहाँ पे सी जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा है क्वेश्चन नंबर 76 नंबर, इसको भी हम अच्छे से देख लेते हैं। देखिए शरीर में ध्वनि तर, ध्वनि यंत्र को और क्या कहा जाता है? ध्वनि यंत्र को तो इसको हम लेरिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? लेरिक्स। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे हम देख लेते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है कि एक घड़ी की सेकंड की सुई दो सेंटीमीटर लंबी है, इस सुई के सिरे की चाल पूछ रहा है। इस सुई के सिरे की चाल पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा जीरो दशमलव इक्कीस सेंटीमीटर प्रति सेकेंड। ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा क्या रेखांकित चित्र में सतह के साथ बल का मान या नीचे की तरफ है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर देखिए हमारा हो जाएगा 6.5 न्यूटन। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 78 का बी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित अधातु तत्वों में धात्विक चमक होती है, धात्विक चमक होती है तो आयोडीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए आयोडीन एक ठोस अधातु है, यह बैंगनी रंग का होता है तथा इसमें धात्विक चमक पाई जाती है। मानव शरीर में आयोडीन थायराइड ग्रंथि में थायरॉक्सिन नामक कार्बनिक यौगिक के रूप में पाया जाता है। मानव शरीर में आयोडीन की कमी को घेंघा या फिर गलकंड नामक रोग हो, हो जाती है। आयोडीन और इथाइल अल्कोहल का मिश्रण जो है टिंचर, टिंचर आयोडीन कहलाता है। फास्फोरस को भी देखेंगे, यह एक अधातु है जो नाइट्रोजन का अनुरूप है। यह एक अभिक्रियाशील तत्व है। यह प्रकृति में मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है। फास्फोरस की परमाणु जो संख्या है पंद्रह तथा परमाणु भार जो है इकतीस है। सल्फर की बात करते हैं तो यह एक अधातु है। सल्फर का साधारण नाम जो है आपका ब्रिमस्टोन। सल्फर परमाणु संख्या सोलह तथा परमाणु भार जो है आपका बत्तीस दशमलव एक होता है। सल्फर को तांबे का शत्रु यानी कहा, सल्फर को तांबे का शत्रु कहते हैं। यह प्रकृति में मुक्त और संयुक्त दोनों की अवस्थाओं में जो है पाया जाता है।
आगे है कि गैस जो मौसमी परिवर्तन को प्रभावित नहीं करती वो आपका कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर ए। देखिए वैसी गैस जो ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करती है तथा भूमंडलीय तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाती है, मौसमी परिवर्तनों को भी प्रभावित करती है। उदाहरण आपका C O two, methane, C H four, जलवाष्प आदि होता है। ठीक है, देखिए वायुमंडल का जो संगठन है दोस्तों, नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन आपका इक्कीस परसेंट, ऑर्गन आपका यहाँ पे जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड आपका जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट और अन्य तथा हीलियम, हीलियम, ओजोन, हाइड्रोजन जो है आपका जीरो दशमलव जीरो चार percent. Oxygen O two, oxygen gas की खोज जो है एक अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर को जोसेफ प्रिस्टले द्वारा किया गया था। यह एक रंगहीन एवं गंधहीन गैस है जिसे ठंडा करने पर यह नीले रंग के द्रव में परिवर्तित हो जाती है। यह गैस स्वयं नहीं जलती परंतु जलने में सहायक होती है। इसकी प्रकृति जो है अनुचुंबकीय होती है। ठीक है, ऑक्सीजन को प्राणवायु कहा जाता है। कृत्रिम श्वसन समुद्री गोताखोर में हीलियम और ऑक्सीजन के मिश्रण का प्रयोग किया जाता है। द्रवीभूत ऑक्सीजन का उपयोग जो है रॉकेट ईंधन के रूप में होता है। ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं, आपका यहाँ पे लिखा गया है एट ओ सोलह, एट ओ सत्रह और एट ओ अठारह। मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व जो है हमारा ऑक्सीजन ही होता है। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, तारक रश्मियाँ निकलती हैं, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा तारक काय से निकलता है दोस्तों। ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। देखिए तारक काय इसकी खोज जो है बोबेरी ने अठारह सौ अट्ठासी में ईस्वी में किया था। यह एक यह केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। तारक काय वह अंगक है जो बेलनाकार संरचना से मिलकर बना रहता है जिसे तारक केंद्र कहते हैं। जंतु यानी यह जंतु कोशिका केंद्र के पास एक छोटा सा चमकदार क्षेत्र होता है। इनमें एक या दो सूक्ष्म रचनाएं होती हैं जिन्हें सेंट्रियोल कहते हैं तथा प्रत्येक सेंट्रियोल के चारों ओर धागे की तरफ जो है एक तरीके से तरह जो है तारक रश्मियाँ दिखाई पड़ती हैं। तारक रश्मियाँ दोस्तों यहाँ पे दिखाई पड़ती हैं। आगे क्वेश्चन हमारा है कि अधात्विक खनिज का उदाहरण क्या है? अधात्विक खनिज का, तो ये आपको हो जाएगा सल्फर। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी जो है सही उत्तर हो जाएगा सल्फर। आगे के सूर्य के द्वारा विक, विकिरित ऊर्जा का कारण पूछ रहा है, तो ये आपका हो जाएगा नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन ऑप्शन नंबर बी। जड़ की कोशिका में उपस्थित लवक को कहते हैं क्या? तो लवक दोस्तों हम ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? ल्यूकोप्लास्ट। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। मात्रा स्थिर रखते हुए जब किसी पिंड की गति दोगुनी की जाती है तो दोगुनी कर जाती है दोस्तों तो उसका संवेग जो है दोगुना हो जाता है। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 85 का बी सही आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? देखिए प्राकृतिक गैस का जो मुख्य अवयव है ये आपका मीथेन हो जाएगा। दोस्तों मीथेन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है कि एक गैस में संचालित संचरित होने पर तरंग की तरंग दैर्ध्य उसी ताप पर वायु में तरंग दैर्ध्य को दुगुनी है, यानी तरंग दैर्ध्य की दुगुनी है। यदि वायु में तरंग तरंग का वेग जो है 340 मीटर प्रति सेकेंड हो तो गैस में तरंग का वेग क्या होगा? गैस में तरंग का वेग क्या होगा? तो 640 मीटर प्रति सेकेंड होता है। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 87 का सी सही उत्तर हो जाएगा। एक पदार्थ के जल में विलेयता ताप बढ़ने से होता घटती है, पदार्थ पूछ रहा है, तो पदार्थ की बात करते हैं तो ये आपका गैस हो जाएगा। दोस्तों गैस जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि वर, वर्जी वर्जियस विधि द्वारा कृत्रिम पेट्रोलियम प्राप्त करने में निहित है, तो पेट्रोलियम प्राप्त करने में निहित है तो कोयले और हाइड्रोजन के बीच अभिक्रिया। ऑप्शन नंबर हमारा जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे है कि लोहे पर कला, कलई के लिए निम्नलिखित में से किस धातु का उपयोग किया जाता है जिससे कि इसके क्षय को रोका जा सके? तो ये आपको हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जिंक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हमारा यहाँ पे मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है, तो आराम से आप ग्रुप में ज्वाइन अगर होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि देखिए अभी आपके पास समय भी अधिक नहीं बचा है। करीबन आप बोल सकते हैं कि 24 तारीख को एग्जाम है, तो हमारा कल से एक तारीख हो जाएगा, तो बाईस तेईस आप मान सकते हैं कि हमारे पास बाईस तेईस दिन हमारे पास बचा है। चलिए वीडियो आज के लिए यहीं पर रोकते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।